हेलो बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं तो अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए, पढ़ते रहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं business Organisation का अगला MCQ क्वेश्चन। पिछला कैसे था ये कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा और अपने फ्रेंडों में अधिक से अधिक शेयर करिएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं फिर थर्टी क्वेश्चनों का सीरीज MCQ का, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> सबसे पहला क्वेश्चन है, मछली पालन निम्नलिखित में से किस उद्योग में वर्गीकृत किया जाता है? मछली पालन, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में लिखा गया है मछली पालन। यह जो मछली पालन है इसका संबंध किस उद्योग से है? संरचनात्मक उद्योग, निष्कर्षण उद्योग, जनिक उद्योग और निर्माण उद्योग। तो बता दे रहे हैं, मछली पालन यदि लिखा रहेगा, ध्यान से समझिएगा, मछली पालन लिखा रहेगा तो इसका संबंध जनिक उद्योग से है। जनिक उद्योग का मतलब होता है कि जो कृषि क्रिया के द्वारा, क्योंकि मछली पालन भी कृषि एग्रीकल्चर के अंतर्गत आता है, तो मछ कृषि क्रिया के द्वारा जो कार्य किया जा रहा है वो सब जनिक उद्योग में आता है। और कुछ लोग सोच रहे होंगे कि निष्कर्षण उद्योग, तो निष्कर्षण उद्योग नहीं है। निष्कर्षण उद्योग का मतलब है समुद्र तल से या <clears throat> खानों से यदि कोई चीज़ निकाला जाता है तो निष्कर्षण उद्योग होता है। तो यहाँ पे मछली पालन कौन सा है? जनिक उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि <clears throat> दुग्ध उत्पादन को, दुग्ध उत्पादन को निम्नलिखित में से किस उद्योग में शामिल किया जाता है? दुग्ध उत्पादन, ध्यान दीजिए, ऑप्शन क्या दिया है? रचनात्मक उद्योग, जनिक उद्योग, निर्माणी उद्योग, निष्कर्षण उद्योग। तो इनमें से चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो ये जनिक उद्योग। जनिक उद्योग ये भी दुग्ध उत्पादन कृषि से संबंधित है, लोगों के द्वारा किया जाता है, ठीक है। फिर इसी के साथ <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि भवन का निर्माण, ध्यान दीजिएगा, भवन का निर्माण निम्नलिखित में से किस रूप में वर्गीकृत किया जाता है? जो हमारा भवन का निर्माण किया जाता है किस उद्योग के श्रेणी में आता है? क्योंकि उद्योग कई प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है निर्माणी उद्योग, निष्कर्षण उद्योग, जनिक उद्योग और रचनात्मक उद्योग। तो भवन का निर्माण जो है वो रचनात्मक उद्योग के अंतर्गत आता है। रचनात्मक उद्योग में क्या होता है कि जब कोई नया रचना दिया जाता है, नया किसी चीज़ का सृजन किया जाए, जैसे, जैसे भवन निर्माण, रेल, सड़क निर्माण, पुल निर्माण, बांध निर्माण, तो ये सब रचनात्मक उद्योग की श्रेणी में आता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि एक सड़क बनाने का एक सड़क बनाने का कार्य किस उद्योग के अंतर्गत आता है? तो एक सड़क बनाने का कार्य रचनात्मक उद्योग के अंतर्गत आता है। किस उद्योग के अंतर्गत आता है? रचनात्मक। अभी एग्जाम्पल में नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं बताया हूँ। अगला <clears throat> पाँच नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक जहाज का निर्माण किस का कार्य या किस उद्योग समूह में है शामिल होता है। कहने का मतलब एक जहाज का निर्माण किस उद्योग में शामिल किया जाता है। ये पांचवा नंबर का क्वेश्चन का पहला ऑप्शन दे रहा है संयोजन उद्योग, जनिक उद्योग, निर्माणी उद्योग, इनमें से कोई नहीं। तो बता दे रहे हैं जहाज का निर्माण कई चीज़ों को मिलाकर बनाया जाता है, इसलिए इसका आंसर होगा संयोजन उद्योग। कौन सा आंसर होगा? संयोजन उद्योग। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से छठा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन उद्योग नहीं है। संयोजन मतलब उद्योग का मतलब होता है कि कई चीज़ों को मिलाकर एक चीज़ बनाई जाती है, उसे संयोजन उद्योग कहा जाता है। तो जिसमें टेलीविज़न उद्योग, सिलाई मशीन, साइकिल और चीनी। बता सकते हैं कि इसमें से चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो चारों में से चीनी जो उद्योग होता है वो संयोजन उद्योग नहीं है, ये कई चीज़ों को मिलाकर नहीं बनाया जाता है, डायरेक्ट गन्ना से ही चीनी बनता है। लेकिन टेलीविज़न जो है, सिलाई मशीन है और साइकिल है, ये सब अलग-अलग <clears throat> पार्ट अलग-अलग जब बनते हैं और मिलाकर एक चीज़ बनाया जाता है। ठीक है, सात नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि व्यवसाय का उद्देश्य क्या है। व्यवसाय का उद्देश्य क्या होता है बताइए। लाभ कमाना, सेवा करना, पुण्य लाभ कमाना, लाभ और सेवा करना। बताइए चार, ए, सातवां क्वेश्चन का चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो डी ऑप्शन सही है। व्यवसाय का मुख्य उद्देश्य होता है लाभ प्लस सेवा दोनों करना। ठीक है, इसी तरह क्वेश्चन नंबर हमारे आठ में है, बैंक और बीमा कहलाते हैं। बैंक बीमा क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए दे रहा है व्यापार, वाणिज्य, उद्योग और उद्योग के व्यापार के सहायक। तो बताए थे कि वाणिज्य <clears throat> की परिभाषा क्या होती है? व्यापार और व्यापार की सहायक। व्यापार के सहायक के अंतर्गत क्या आती है? बैंक, बीमा, बिजली, परिवहन, ये सब सारी चीज़ें आती हैं। तो ये बैंक और बीमा क्या है? व्यापार के सहायक है। तो ऑप्शन डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> कोयले खान से कोयला निकालना कौन सा उद्योग है? अभी मैं पिछले क्वेश्चन में बताया था, ध्यान दीजिएगा, जनिक उद्योग, रचनात्मक उद्योग, निष्कर्षण उद्योग, निर्माणी उद्योग। तो निष्कर्षण उद्योग है। क्यों? क्योंकि जो भी चीज़ें जमीनें से निकाली जाती है वो सब निष्कर्षण उद्योग की श्रेणी में आता है। आगे बढ़िए, व्यावसायिक संगठन का, व्यावसायिक संगठन का वह प्रारूप जिसमें कोई विशिष्ट अधिनियम नहीं बना है, मतलब वो व्यावसायिक संगठन का कौन सा रूप है जिसमें कोई भी कानून, कोई भी अधिनियम उसके लिए नहीं बना है। ध्यान दीजिएगा, साझेदारी के लिए साझेदारी अधिनियम बना है, कंपनी के लिए कंपनी अधिनियम बना है, सहकारी समिति के लिए सहकारिता अधिनियम बना है, लेकिन एकाकी व्यवसायी के लिए, एकाकी स्वामित्व के लिए कोई अधिनियम बना नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
व्यावसायिक संगठन का प्राचीनतम स्वरूप है, मतलब जितने भी व्यावसायिक संगठन के आकार प्रकार हैं उसमें सबसे पुराना कौन सा है? तो साझेदारी है, एकाकी व्यापार है, संयुक्त स्कंद कंपनी है, सहकारी उपक्रम है। तो इसमें से सबसे पुराना है एकाकी है। जैसे जैसे सभ्यता का विकास हुआ सबसे पहले जो व्यापार प्रारंभ हुआ वो एकाकी व्यापार ही था। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन है <clears throat> बारह नंबर, एकाकी व्यापारी की निम्नलिखित विशेषता। एकाकी व्यापारी की कौन सी विशेषता? एकाकी स्वामित्व होता है, सीमित दायित्व होता है और सीमित पूंजी होती है और सीमित कार्य क्षेत्र होता है। एक ही विशेषता है कि एकाकी स्वामित्व होता है। तो ऑप्शन ए सही। अगला क्वेश्चन <clears throat> तेरह नंबर, एक डेफिनेशन दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। यह डेफिनेशन हमारा है कि एक व्यक्ति का नियंत्रण विश्व में सर्वश्रेष्ठ है। ये किसने कहा था? ये स्टेटमेंट किस पर्सन ने दिया था? तो ऑप्शन दिया है Heine, Kimball and Kimball, William R Bassett, W W Taylor. तो बता दे रहे हैं कि विलियम आर बैसेट ने कहा था कि एक व्यक्ति का नियंत्रण विश्व में सर्वोत्तम होता है। तो ये ऑप्शन बी सही है। अगला है चौदह नंबर क्वेश्चन कि एकाकी स्वामित्व का दायित्व है। एकल स्वामित्व क्या क्या दायित्व होता है? ध्यान से सुनिए। व्यवसाय में उसके द्वारा विनियोजित पूंजी तक सीमित होना, मतलब कि व्यवसाय में वो जितना पैसा लगाएगा वहीं तक उसका लायबिलिटी सीमित होता है। ये भी ऑप्शन कुछ स्पष्ट नहीं है। व्यवसायिक संपत्ति के मूल्य तक सीमित होना, जितना व्यवसाय की संपत्ति है उतना ही उसकी लायबिलिटी सीमित हो गई, ये भी कोई उचित नहीं है। अगला है व्यवसायिक संपत्तियों तथा उसकी समस्त निजी संपत्तियों के मूल्य तक सीमित रहना। तो ये ऑप्शन हमको कुछ सटीक लग रहा है। तो ये ऑप्शन कौन सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त में से कोई नहीं तो है नहीं है, ऑप्शन सी सही है। एकाकी स्वामित्व का दायित्व कहाँ तक सीमित होता है? कि व्यवसायिक संपत्तियों तथा उसकी समस्त निजी संपत्तियों के मूल्य तक ही सीमित होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, <clears throat> ध्यान दीजिए, एकल व्यवसाय का सबसे महत्वपूर्ण, एकाकी व्यापार अर्थात एकल व्यवसाय का सबसे महत्वपूर्ण लाभ क्या है? ध्यान दीजिए, चलाने में सरल है ये है, न्यूनतम जोखिम ये थोड़ा कम लग रहा है, स्वतंत्र निर्णय ये सबसे ज़्यादा लग रहा है, अधिकतम लाभ। तो इस चारों ऑप्शन में से सबसे बेस्ट ऑप्शन है स्वतंत्र निर्णय। मतलब एकाकी व्यवसायी एक ऐसा व्यवसायी है जो जब चाहे तब, जितना चाहे उतना जल्दी डिसीजन ले सकता है। तो यही सबसे बेस्ट आंसर होगा। क्वेश्चन <clears throat> नंबर सोलह का रहा है, एकाकी व्यापारी को व्यवसाय संगठन का निम्नलिखित लाभ उपलब्ध नहीं होता। माने एकाकी व्यापारी को व्यवसायिक संगठन का निम्नलिखित लाभ उपलब्ध नहीं होता। कौन सा लाभ नहीं उपलब्ध होता? निर्माण में सुगमता, ये तो होता ही है। स्वतंत्र निर्णय ये भी होता है। सीमित दायित्व ये नहीं होता है। ग्राहकों की व्यक्तिगत सेवा, अर्थात तो ऑप्शन सी सही है। तो इसका ऑप्शन सी सीमित दायित्व एकाकी व्यापारी की विशेषता के अंतर्गत नहीं आती है, क्योंकि ये कंपनी की विशेषता होती है।
आगे बढ़ते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन पे। सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हिंद, संयुक्त हिंदू परिवार में नए सहभागी का प्रवेश होता है। मतलब एक हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, संयुक्त हिंदू परिवार में <clears throat> एक नए सहभागी का प्रवेश कब होता है? जैसे ही नया शिशु जन्म लेता है वैसे ही उस फर्म एक संयुक्त एच यू एफ का क्या हो जाता है, सहभागी हो जाता है। जैसे लिखा है कर्ता की सहमति से ये ऑप्शन गलत है, नए शिशु के जन्म से ये ऑप्शन सही है। पारिवारिक समझौते से के द्वारा, इस पारस्परिक समझौते से भी नहीं होता है, न्यायालय की अनुमति से भी नहीं होता है। तो ऑप्शन बी सही है कि नए शिशु के जन्म से ही एक संयुक्त हिंदू परिवार का नया सहभागी सदस्य प्रवेश करता है। अगला क्वेश्चन अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि साझेदारी इकाई है। साझेदारी यूनिट क्या है? एक कानूनी इकाई है। कानूनी <clears throat> इकाई या उत्तरदायित्व इकाई है। न तो कानूनी इकाई है न ही उत्तरदायित्व इकाई है, उत्तरदायित्व इकाई। इस चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसमें से ऑप्शन सी सही है कि साझेदारी इकाई न तो कोई कानूनी इकाई है न उत्तरदायी इकाई है। ठीक इसी तरह क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आ रहा है कि किसी फर्म में साझेदारों की अधिकतम संख्या किसके द्वारा निर्धारित की गई? तो आपसे बता दें, साझेदार किसी साझेदारी फर्म में साझेदारों की अधिकतम संख्या का निर्धारण कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत किया गया है, न कि साझेदारी अधिनियम के अंतर्गत और न ही संविदा अधिनियम के अंतर्गत, न ही किसी अन्य अधिनियम के अंतर्गत। केवल कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत साझेदारों की संख्या का निर्धारण किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं बीस नंबर क्वेश्चन पे। हमारा बीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक नाम मात्र का साझेदार होता है। एक नाम मात्र का साझेदार क्या होता है? व्यवसायिक संस्था में लाभों में से अंश प्राप्त करने का अधिकृत नहीं है, तृतीय पक्ष के प्रति उत्तरदायी नहीं है, अन्य साझेदारों के कार्यों के लिए उत्तरदायी नहीं है, उपयुक्त सभी। तो इनमें से ऑप्शन ए सही है कि नाम मात्र का साझेदार व्यवसायिक संस्था के लाभों में से अंश प्राप्त करने के लिए अधिकृत नहीं है, वो नाम मात्र का है, अर्थात वो लाभ के हिस्सेदार नहीं होता है। ठीक ना, आगे बढ़िए। इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, इक्कीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है हम्म, कि निष्क्रिय साझेदार किसे कहते हैं। ध्यान दीजिए, निष्क्रिय साझेदार जो साझेदार फर्म से सेवानिवृत्त हो चुका है, ए ऑप्शन। बी ऑप्शन कह रहा है जो फर्म के लाभ में अपना हिस्सा नहीं मांगता है, और सी ऑप्शन जो फर्म के व्यवसाय के संचालन में कोई हिस्सा नहीं लेता, और डी ऑप्शन उपयुक्त सभी। तो इस चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है? तो ऑप्शन बी सही है। निष्क्रिय साझेदार वह साझेदार होता है जो फर्म के लाभ में अपना हिस्सा नहीं मांगता है, क्योंकि भाई निष्क्रिय है। आगे बढ़िए, फिर एक निष्क्रिय साझेदार पर एक और क्वेश्चन आता है कि निष्क्रिय साझेदार किसे कहते हैं। तो निष्क्रिय साझेदार किसे कहा जाता है, ध्यान दीजिए, वह साझेदार जिसका दायित्व तो सीमित होता है, वह साझेदार जो फर्म में पूंजी लगाता है, लाभ हानि में हिस्सा बांटता है, किंतु प्रबंध के संचालन में भाग नहीं लेता है। और सी ऑप्शन है कि वह साझेदार जो फर्म के लाभों में हिस्सा बांटता है और हानि के लिए उत्तरदायी नहीं होता, केवल लाभ के लिए होता है। और चौथा ऑप्शन है कि वह साझेदार जो जो साझेदारी व्यवसाय में प्रबंध एवं नियंत्रण में सक्रिय रूप से भाग लेता है। तो इस चारों ऑप्शनों में से आपको कौन सा ऑप्शन सबसे बेस्ट लग रहा है, तो ये ऑप्शन बी सही है, अर्थात वह साझेदार जो फर्म में पूंजी लगाता है, लाभ हानि में हिस्सा बांटता है, किंतु प्रबंध के संचालन में भाग नहीं लेता है, तो ऑप्शन बी सही है। आगे बढ़िए, तेईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि नाम मात्र का साझेदार किसे कहा जाता है। नाम मात्र का साझेदार वह साझेदार जिसमें फर्म में नाम मात्र की पूंजी विनियोग की हो, जिसे फर्म में लाभ में नाम मात्र का हिस्सा मिलता है, जो फर्म के संचालन में हिस्सा नहीं बांटता है, जो फर्म को अपना नाम प्रयोग करने की अनुमति देता है। तो इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही दिख रहा है, तो यह डी ऑप्शन सही है, जो फर्म को अपना नाम प्रयोग करने की अनुमति देता है। अर्थात नाम मात्र का साझेदार वह साझेदार है जो <clears throat> फर्म को अपना नाम प्रयोग करने की अनुमति देता है ताकि उस फर्म को उसके नाम से गुडविल बढ़ जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि साझेदारी के सृजन के लिए प्रतिफल की कोई आवश्यकता नहीं है, यह परिभाषा किस सही है या गलत है, या स्टेटमेंट जो दिया गया है पूर्णतः सही है कि कैसे सही है। तो इसके लिए ऑप्शन ए कह रहा है सही है, ऑप्शन बी कह रहा है गलत है, आंशिक सही है, आंशिक लागू लागू नहीं है। तो बता दें ये ऑप्शन सही है कि साझेदारी के सृजन के लिए प्रतिफल की कोई आवश्यकता नहीं होती अर्थ। ठीक है, पच्चीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है <clears throat> पच्चीस नंबर कि प्रदर्शन द्वारा साझेदार किसके प्रति उत्तरदायी, मतलब जो प्रदर्शन द्वारा दिखावा द्वारा साझेदार बनता है वो किसके प्रति उत्तरदायी होता है। तो यहाँ पे तीसरे पक्षकार के प्रति, फर्म के प्रति, फर्म के अन्य साझेदारों के प्रति और उपयुक्त सभी के प्रति। तो जो प्रदर्शन द्वारा साझेदार बनता हो है वह इन सब के प्रति उत्तरदायी होता है, अर्थात ऑप्शन डी सही होगा। तो कौन सा ऑप्शन सही है? तो उपयुक्त सभी सही है। ठीक है, आगे बढ़िए, छब्बीस नंबर क्वेश्चन। छब्बीस नंबर हमारा क्वेश्चन कह रहा है कि प्रदर्शन द्वारा साझेदार किसे कहते हैं। प्रदर्शन द्वारा साझेदार किसे कहा जाता है? ध्यान दीजिएगा, वह साझेदार जो व्यवसाय में सदैव दिखा रहता है, दिखता रहता है, वह साझेदार जो ग्राहकों को माल दिखाता है, वह व्यक्ति जो साझेदार है किंतु साझेदार नहीं होने का प्रदर्शन करता है, और वह व्यक्ति जो साझेदार नहीं है लेकिन साझेदार होने का प्रदर्शन करता है। तो प्रदर्शन द्वारा साझेदार वह साझेदार होता है जो वास्तव में साझेदार नहीं है लेकिन साझेदार होने का प्रदर्शन करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर। सत्ताईस नंबर में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन व्यक्ति साझेदार नहीं हो सकता? एक पागल व्यक्ति, एक निगम, एक अभ्यस्त और उपयुक्त सभी। तो ये सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का ये ऑप्शन आपका डी सही होगा कि एक पागल व्यक्ति भी साझेदार नहीं हो सकता, एक कंपनी भी साझेदार नहीं हो, एक अभ्यस्क भी साझेदार नहीं हो सकता, क्योंकि अभ्यस्क को लाभ के लिए साझेदार बनाया जाता है, पागल को तो बिल्कुल ही नहीं बनाया जाता है, कंपनी साझेदार नहीं होती है, व्यक्ति होता है। तो ऑप्शन डी सही है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की तरफ। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एक साझेदारी फर्म में यदि वह पंजीकृत नहीं है, मतलब जब एक साझेदारी फर्म पंजीकृत नहीं है तो उसके साथ क्या हो सकता है? एक अवैधानिक संघ मानी जाएगी, ऑप्शन ए, दंड भुगतान पर व्यवसाय चलाने के लिए मान्य है, और बी, फर्म पंजीयक की विशेष अनुमति पर ही व्यवसाय चलाने के लिए मान्य है, और ऑप्शन डी, कुछ अयोग्यताओं के साथ व्यवसाय चलाने के लिए मान्य है। तो इन चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन आपको सही दिख रहा है? तो ऑप्शन ए सही है कि साझेदारी फर्म यदि वो पंजीकृत नहीं है तो अवैधानिक संघ मानी जाएगी, मतलब लीगल नहीं है। ठीक है, वैसे एक साझेदारी फर्म का पंजीयन कराना कानूनी रूप से अनिवार्य नहीं है, लेकिन आवश्यक तो जरूर है, क्योंकि यदि वो पंजीकृत करा ले रही है तो बहुत सारी वैधानिक औपचारिकताओं से उसको मुक्ति मिल जाएगी। वो किसी अन्य फर्म के ऊपर मुकदमा भी चला सकता है, वाद प्रस्तुत कर सकता है। ठीक ना, आगे बढ़ते हैं। उनतीस नंबर क्वेश्चन हमारा कह रहा है साझेदारी अनुबंध हो सकता है। कैसे हो सकता है? लिखित भी हो सकता है, मौखिक भी हो सकता है, लिखित या मौखिक या इनमें से कोई नहीं। तो आपसे बता दें एक साझेदारी अनुबंध लिखित और मौखिक दोनों हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है कि ये गुप्त साझेदार, ध्यान दीजिएगा, ये गुप्त साझेदार वह है जो, गुप्त साझेदार कौन है? व्यवसाय में सक्रिय भाग नहीं लेता है, कोई पूंजी विनियोग नहीं करता है, सोता रहता है और केवल लाभों के लिए भाग लेता है। तो इन चारों क्वेश्चनों में से, चारों ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन आपको सबसे बेस्ट दिख रहा है? तो ऑप्शन ए सही है, अर्थात एक गुप्त साझेदार वह है जो व्यवसाय में सक्रिय रूप से भाग नहीं लेता है, लेकिन फर्म <coughs> लाभ हानि में बंटवारा करता है, तृतीय पक्ष के प्रति उत्तरदायी होता है, लेकिन सक्रिय रूप से भाग नहीं लेता है। तो ऑप्शन ए सही है। तो इस तरह आप लोग का यह थर्टी क्वेश्चनों का MCQ business Organisation का सीरीज कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और बाबू लाइक वीडियो को करना न भूलिएगा और अपने फ्रेंडों को अधिक से अधिक शेयर करिएगा ताकि सब पढ़ें और अच्छे नंबर से पास हों। तो ठीक है, तो ऐसा ही आपके लिए क्वेश्चन नए नए MCQ लाते रहेंगे। तब तक के लिए बाय, अगले वीडियो में जल्द ही मिलते हैं। ठीक है।